राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में इन दिनों शीतलहर जैसी स्थितियाँ हैं। हालाँकि मौसम विभाग की माने तो इससे जल्द राहत मिलने की उम्मीद है। मौसम विभाग दिल्ली एनसीआर के इलाकों में हल्की बारिश का पूर्वानुमान जताया है। हालाँकि बारिश एक दिन टल गई है। मौसम विभाग ने पहले 8 जनवरी को बारिश का अलर्ट जारी किया था, अब 9 जनवरी को दिल्ली एनसीआर के विभिन्न इलाकों में हल्की बारिश का पूर्वानुमान है। इससे दिल्ली एनसीआर में मौसम बदलेगा। तापमान में फौरी तौर पर थोड़ी बढ़ोतरी देखी जाएगी, जिससे लोगों को राहत मिल सकती है। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में इन दिनों शीतलहर जैसी स्थितियाँ हैं। हालाँकि मौसम विभाग की माने तो इससे जल्द राहत मिलने की उम्मीद है। मौसम विभाग दिल्ली एनसीआर के इलाकों में हल्की बारिश का पूर्वानुमान जताया है। हालाँकि बारिश एक दिन टल गई है। मौसम विभाग ने पहले 8 जनवरी को बारिश का अलर्ट जारी किया था, अब 9 जनवरी को दिल्ली एनसीआर के विभिन्न इलाकों में हल्की बारिश का पूर्वानुमान है। इससे दिल्ली एनसीआर में मौसम बदलेगा। तापमान में फौरी तौर पर थोड़ी बढ़ोतरी देखी जाएगी, जिससे लोगों को राहत मिल सकती है। मौसम विभाग के मुताबिक एक ताज़ा पश्चिमी विक्षोभ 8 जनवरी से पश्चिमी हिमालयी क्षेत्रों में एक्टिव होगा। इसके प्रभाव से 9 जनवरी को जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड में जबकि 8 और 9 जनवरी को उत्तर पश्चिम भारत और मध्य भारत के मैदानी इलाकों में छिटपुट रूप से हल्की बारिश की संभावना है। कुछ जगहों पर ओले पड़ने की चेतावनी भी जारी की गई है। सात से 9 जनवरी के दौरान महाराष्ट्र में कुछ स्थानों पर जबकि 8 और 9 जनवरी को गुजरात में कुछ स्थानों पर गरज चमक के साथ हल्की से मध्यम बारिश के आसार हैं। मौसम विभाग की ओर से जारी ऑल इंडिया वेदर बुलेटिन में कहा गया है कि 8 और 9 जनवरी को पूर्वी राजस्थान में जबकि 8 जनवरी को पश्चिमी मध्य प्रदेश में छिटपुट रूप से ओलावृष्टि हो सकती है। वहीं 6 जनवरी को विदर्भ, छत्तीसगढ़, बिहार, झारखंड, पश्चिम बंगाल और सिक्किम में अलग अलग स्थानों पर हल्की बारिश के आसार हैं। 8 और 9 जनवरी के दौरान पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़ के अलग अलग हिस्सों में घना से बहुत घना कोहरा छाए रहने की संभावना है। यही नहीं, 8 से 10 जनवरी के दौरान पूर्वी उत्तर प्रदेश के अलग अलग इलाकों में घना कोहरा छाए रहने की संभावना है। Bureau report, Market Times TV.